लेकिन यहाँ पर दोनों ही पॉइंट्स को Realme ने कवर करने की कोशिश की है साथी एक पॉइंट में आपको और इंक्लूट करना चाहूंगा वो यह है अगर आपका बजट 12-15 रुपय के आज-पास है जो की एक ऐसा budget range smartphone है जहाँ पर आपको features वो सारे देखने को मिलने वाले हैं जो की आपके daily use के होते हैं और साथी साथ आपको कुछ flexive features भी देखने को मिलेंगे तो क्या है वो features इनके बारे में बात करेंगे इस वीडियो के अंदर तो बने रहेगा इस वीडियो में आखरी तक हमारे साथ वही दूसर ये phone मेरे को मिला है DKG Mobile की तरह से तो अगर आप purchase करना चाहते हैं तो उनके links आपको description box में देखने को मिल जाएंगे चलिए open करते हैं इस box को देखते हैं क्या खासे में आपके लिए तो ये है हमारे पास Realme का C55 box को अगर आप देखेंगे तो आपको एकदम Realme की traditional packing ही देखने को मिल जाएगी और back पर आपको कुछ बहुसी specification वगर दे रखिए जिने के आप overview कर सकते हैं इनके बारे में हम लोग आगे चाहकर बात करेंगी हमारे पास जो variant रहता है वो 8122 का रहता है इस phone में आपको काफी सार ये variants देखने को मिल जाएंगे 4,64, 6,64, 6,20, 8,122 और 8,256 का यानि कि सभी तरीके के आपको variants इस phone में देखने को मिलेंगे box को open करते हैं फटा-फट अगर हम इसकी accessories को देखना शुरू करें तो यहाँ पर आपको ये एक अलग से section मिल जाता है section काफी मोटा है तो एक बात तो अंदर शोर होने वाली है कि case cover आपको देखने को मिलने वाला है सामने की तरफ ये छोटी सी SIM ejector pin है और साथ ही आपको ये case cover देखने को मिल जाता है लेकिन यहाँ पर already black है तो उतनी चीज़ आपको पता नहीं चलेगी long term में साथी phone को निकाल कर side में रखेंगे क्योंकि पहले यहाँ पर बात करनी होगी एक बार जो है इसकी accessories के बारे में और accessories में आपको दे रखा होता है यह एक भारी भरकम सा charger जिसे के मैं बाहर निकाल लेता हूँ तो charger की अगर बात करी जाए तो काफी heavy सा लग रहा है 33 watt की badging आपको इसमें देखने को मिल जाएगी Supervoke technology based आपका यह charger रहता है एक चीज़ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको output rating जो maximum दे रखी है वो 11 volt 3 ampere maximum की दे रखी होती है और साथी साथ charger पर आपको made in India की badging भी देखने को मिल जाएगी तो काफी heavy सा आपको यह charger देखने में लगेगा यानि कि आदे घंटे में यह phone लगबग 50% तक चार्ज हो जाएगा और इसकी जो battery दे रखी होती है वो 5000 mH की दे रखी होती है तो काफी ठीक ठाक configuration battery के मामले में यहाँ पर नजर आ रही है फटाफाट phone को इक पर setup करा लेते हैं उसके बाद और detail से बात करेंगे इसके बारे में तो दोसर फोन यहाँ पर setup हो गया है सबसे पहले अगर आप display को देखेंगे तो एक चीज़ इसकी display की मेरे को सबसे अच्छी लगी है कि लगबग यहाँ पर आपको bezel-less display देखने को मिल जाती है अगर आप देखेंगे तो 6.72 inches का आपको IPS LCD पैनल दे रखा होता है जो कि आपका full HD plus के resolution के साथ आएगा और इसमें आपको 90 Hz का refresh rate भी देखने को मिल जाता है जो कि एक बहुत अच्छी बात रहेगी यानि कि यहाँ पर display भले ही IPS LCD पैनल है लेकिन आपको यहाँ पर configuration में किसी भी तरीके की कमी देखने को नहीं मिलेगी साथ ही अगर आप यहाँ पर screen to body ratio देखेंगे तो यह भी काफी जादा होता है लगभग 86.7% का और मैंने आपको बताया भी था कि नीचे की तरफ आपको लगभग नाम मात के ही bezels देखने को मिलेंगे और आप देख सकते हैं side से आपको एकदम borderless display देखने को मिल जाती है flat panel यहाँ पर एकदम रहेगा और साथ ही अगर हम बात करते हैं इसकी pixel density के बारे में तो इसमें आपको 392 pixel per inch की pixel density देखने को मिल जाती है यानि की काफी बहतरीन display इसकी आपको मिल जाएगी उपर की तरफ आपको punch hole में एक छोटा सा selfie camera देखने को मिलेगा जो कि आपका 8 megapixel करता है जिससे कि आप 1080 pixel की video 30fps पर record कर सकते हैं साथी अगर हम इसके side को देखें तो यहाँ पर आपको एक side mounted fingerprint scanner देखने को मिल जाता है और साथी साथ volume keys देखने को मिलेंगी दूसरी तरफ आपको एक dedicated SIM slot का support देखने को मिल जाएगा और अपर section की बात करें तो एकदम neat and clean यहाँ पर आपका रहता है नीचे के तरफ आपको जानी पहचानी सी चीज़े दे रखी होंगे जहाँ पर आपको एक audio jack छोटा सा mic type C port और यह आपको speakers दे रखे होते है frame overall देखा जाए तो काफी प्यारा सा लग रहा है लेकिन plastic frame ही यहाँ पर आपको देखने को मिलता है और काफी grippy handle grip के साथ यह frame आपको देखने को मिलता है back portion की बात करते हैं तो back portion काफी classy यहाँ पर बनाया गया है जहाँ पर आपको काफी बड़े-बड़े cameras देखने को मिल जाते हैं overall यहाँ पर अगर आप देखेंगे इसके इस portion को तो यह आपका पूरा plastic का बना हुआ है जहाँ पर आपको हलका सा matte finish आप कह सकते हैं देखने को मिला है वही अगर आप इस camera setup को देखेंगे तो यह आपके थोड़ा सा high gloss में रहते हैं जिसकी वज़े से कही न कही थोड़ से attractive हो जाती है इसके क्याम राज इसमें आपको 64 Megapixel के wide angle lenses और 2 Megapixel का depth sensor देखने को मिल जाता है जिसे कि अब 1080pixel की video 60fps पर record कर सकेंगे वही नीचे की तरफ आपको realme की badging देखने को मिल जाती है तो आगे बढ़ने से पहले आप comment करके बताएगा कि इस phone का back panel आपको कैसा लगा है अब दोस्तों चलना होगा फटा-फट बात करनी होगी एक बार जाकर इसकी internal specifications के बारे वे जहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़े दे रखी होगी और नैनो रिवी वेबसाइट के अगर हम इसकी rating को देखते हैं टा आउट ओफ अंडर 31 की होती है और एक C-grade processor इसे mark किया गया है हाला कि rating थोड़ी सी below the average है बट मैं यहाँ पर कहूँगा कि आप इससे halki full की gaming अराम से कर पाओगी कोई बहुत ज़़ा दिक्कत नहीं आने वाली है बस आपको ध्यान में रखना होगा कि आप इसके upper variance पर ही जाएं लेकिन अगर आप upper variance पर नहीं जाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको RAM expansion का भी option देखने को मिल जाता है अब दूसरे यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इस specification काफी details से दे रखी होते हैं जने कि आप एक बार overview कर सकते हैं android version आपको 13 देखने को मिल जाएगा जो कि फिलाल अभी updated है अब दूसरे एक बार चलना होगा इसके camera के बारे में बात करनी होगी कि camera क्यासा रहता है तो यहाँ पर आपको 64 Megapixel का camera मिल गया है और यहाँ पर सामने के दर कुछ floor pots वगएर रखें तो मैं इसे थोड़ी देर indoor और outdoor दोनों में ही इस्तेमाल करता हूँ और आपको फिर इसके camera के बारे में detail से बताता हूँ तो दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ photos वगएरा click करी थी इसके camera से और अभी मैंने normal sensor का ही इस्तेमाल किया है इससे photos लेने में अब आप यहाँ पर इसकी depth को देखेंगे कि कितना बहतरीन यह image capture कर रहा है इसके camera के साथ मैं दोस्तों यहाँ पर मैंने काफी सारी images और भी ली है जिनने की आप देख सकते हैं और काफी बहतरीन images यहाँ पर देखने में लग रही है और एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो यह है कि यहाँ पर यह image मैंने क्लिक करी है normal sensor से और अभी मैंने 64 megapixel को on नहीं करा है इसके बावजूद भी जो आपको depthness देखने को मिली है जो आपको zooming quality देखने को मिली है वो काफी अच्छी देखने को मिल गई है और यहाँ पर इस्तेमाल किया है मैंने 64 megapixel का तो यहाँ पर zooming quality और भी काफी जदा तगड़ी चली जाती है तो यह एक बहुत अच्छा point रहेगा इसके camera को देखते हुए बात अगर हम इसके selfie की करते हैं तो यहाँ पर इसका selfie camera आप देख सकते हैं कि outdoor में कैसी performance दे रहा है और overall बहुत ही अच्छी depth maintain करता हुआ इसका selfie camera भी दिखाई देगा काफी देखने में अच्छा लग रहा है जिससे कि आप यहाँ पर overview कर सकते है outdoor में इसकी performance काफी अच्छी थी और अभी आप indoor में भी कुछ इसके samples वगरा देख रहे होंगे तो comment करके बताएगा कि आपको overall इसका camera क्यासा लगा है अब दुस्तों चलना होगा बात करनी होगी इसके fingerprint scanner के बारे में fingerprint scanner यहाँ पर side mounted रहता है और जैसे ही आप लगाते हैं काफी तेजी के साथ response देता है कोई दिक्कत आपको देखने को नहीं मिलेगी बहुत तेजी के साथ यह आपका open हो रहा है यानि कि fingerprint scanner वाकई काफी लाजवाब रहता है अब बात इसके face lock की करते हैं तो जैसे ही आप इसे on कराकर अपने सामने लाते हैं तो यह face lock भी बहुत तेजी के साथ on हो रहा है जिसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं हलाकि इसमें rise to wake का feature नहीं दे रखा गया है जिसे कि आपको थोड़ा सा notice करना होगा लेकिन overall इसका fingerprint scanner और face lock वाकई काफी ज्यादा fast है तो comment करके बिताएगा कि आपको overall performances की कैसी लगी है तो दूसरे review करने से पहले मैं आपको कुछ बाते और भी बतना चाहूंगा इस phone के बारे में वो यह है कि जो इसकी कीमत रहती है लगभग यह 12,000 रुपए के आसपास से शुरू होता है और 14,000-15,000 रुपए के उपर तक जाता है अगर आप इसके variants अलग-अलग type भी लेते हैं या फिर upper variants लेते हैं तो एक चीज में आपको बताऊंगा जो यहाँ पर आपको display देखने को मिल गई है battery देखने को मिल गई है जो processor देखने को मिल गया है उसमें अगर हम चाहे display की बात करें या फिर battery की बात करें तो मुझे लगता है कि कोई भी शिकायत नहीं है हाला कि processor आपको थोड़ा सा मतलब ok ok types ही दे रखा है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप इस price range को होते हुए मतलब देखते हुए अगर आप इसकी display को देखेंगे तो काफी बहतर है अगर आप 15,000 रुपए तक pay कर रहे हो तो हो सकता है आपको Super AMOLED किसी other brand में मिल भी जाए लेकिन यहाँ पर आपको 90 Hz का refresh rate का जो combo मिल गया है display के साथ सक वो काफी बहतर है साथी एक point में आपको और include करना चाहूंगा वो ही है कि 33 Watt की fast charging भी आपको दे रहे है जो कि एक बहुत अच्छा point रहेगा अगर आप other किसी brand में जाओगे तो हो सकता है आपको इतनी अच्छी fast charging ना मिले या फिर 5000 mAh की battery ना मिले लेकिन यहाँ पर दोनों ही points को Realme ने cover करने की कोशिश की है हाला कि यहाँ पर मुरे को processor को लेकर थोड़ा सा लगा है कि यहाँ पर ok ok types है लेकिन इससे आप halki full की gaming भी अराम से कर पाएंगे किसी भी तरीकी की कोई दिक्कत नहीं आने वाली है तो comment करके बताएगा कि आपको यह phone कैसा लगा है मेरे को तो personally काफे interesting लगा है और अगर आपका budget 12-15 रुपय के आसपास है तो मैं आपको highly recommend करूँगा कि आप realme c55 की तरफ जाए link मैंने description box में दे दिये है जहां से जाकर आप इसे खरीद भी सकते है इसकी latest price चेक कर सकते है और साथी इसका एक competitor है जिसके साथ मैंने इसका comparison भी कराया हुआ है तो उसे भी अगर आप दिखना चाहते हैं तो उसके link मैंने आपको description box में available करा दी है फिलाल आज की इस वीडियो में इतना ही चनल को सब्सक्राइब करेगा वीडियो इंटरस्टिन लगे हो तो लाइक करना बिलकुल मत भूलेगा तब तक लिए नमस्क्राइब दोस्तों जैहिन बंदे मात रो